Hi guys, welcome back to channel. ये Udaariyaan एक अपकमिंग बहुत ही धमाकेदार होने वाला है, जहां आज हमने देखा कि इस तरीके से इतना दुख पाने के बाद भी Tejo आज भी Fateh और Jasmine की खुशी की दुआ मांग रही है, उनके लिए प्रेयर कर रही है वाहेगुरु जी के सामने। तो साथ ही साथ आने वाला अपकमिंग और भी ज़्यादा धमाकेदार होता हुआ नजर आएगा, जहां पर Fateh भगवान से Tejo की खुशी मांगेगा, तो साथ ही साथ गुरुद्वारे में उसकी मुलाकात Tejo से भी होगी, जहां Tejo गुरुद्वारे में मत्था टेकने के बाद सेवा कर रही होगी, वहाँ पर बर्तन वगैरह मांज रही होगी, तो वहीं पर Fateh की मुलाकात होने वाली है Tejo से। देखना ज़बरदस्त होगा किस तरीके से बात होगी और कैसे हमारा अंगद बीच में आएगा, Tejo का साथ देता हुआ नजर आएगा इस कन्वर्सेशन में। तो साथ ही साथ दूसरी तरफ Jasmine अलग ही ट्रैक पर चली रही है, वो कितने भी उसके साथ पॉजिटिव रह लो लेकिन वो पूरी नेगेटिव बनी ही रहती है, तो वही सब दिखाती हुई नजर आने वाली है। जहाँ पर वो Canada जाने से पहले एक बार अपने घर आएगी पफेरी की रस्म पूरी करने के लिए और साथ ही साथ अपने विदाई का भी कारनामा पूरा करने के लिए आने वाली है। तो वहाँ पर उसे देखते ही पूरे घर वालों को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाएगा, जो भी उसने हालत कर रखी है, जो भी कुछ किया उसने कांड वगैरह, उनको सब याद आ जाएंगे और उन्हें गुस्सा आ रहा होगा। तो Tejo के पापा अपने अंदर उस गुस्से को नहीं बिठाएंगे बल्कि Jasmine के ऊपर उतार देंगे और उसका जो भी थोड़ा बहुत सामान उसे लेकर निकलेंगे कि चल निकल यहाँ से, कोई ज़रूरत नहीं इस घर में तेरी। लेकिन Jasmine का एटीट्यूड फिर भी कम नहीं होगा, वो अपने ही हाथ से वो चावल से बिखेर के विदाई टाइप में उस टाइप में कर रही होगी और जा रही होगी घर से बाहर। तो बाहर Tejo खड़ी होगी तो उसकी तरफ भी चावल फेंक रही होगी, बेइज्जती टाइप में यानी कर रही होगी, उसके ऊपर को चावल फेंक दी होगी। तो यार वो अब आगे फुल धमाका होने वाला है, किस तरीके से Fateh और Jasmine Canada के लिए निकलेंगे तो सही, लेकिन Canada पहुंचेंगे नहीं। किस तरीके से होगा एयरपोर्ट पर हंगामा, और अपडेट्स आपको ऑलरेडी दे चुके हैं, लेकिन किस तरीके से एपिसोड में उतर के आएगी ये कहानी देखना ज़बरदस्त होगा। आप कितना एक्साइटेड हैं जरूर बताइएगा, और बाकी के अपडेट्स के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। मैं आपसे फिर मिलूंगा और अपडेट्स के साथ। Bye, take care.